हेलो दोस्तों, आज फिर मैं आप सबका स्वागत करता हूं एक नए ब्लॉग में। तो दोस्तों, इस ब्लॉग में आप लोगों को हम टाटानगर जंक्शन के बारे में बताने वाले हैं। तो अभी हम और मेरे भैया साथ में जा रहे हैं टाटानगर जंक्शन। वहां पहुंच के बताते हैं टाटानगर जंक्शन के बारे में।
टाटानगर रेलवे जंक्शन पूर्वी भारत के झारखंड राज्य में और पूर्वी सिंहभूम जिला के जमशेदपुर शहर में स्थित झारखंड के सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है। यह जंक्शन जमशेदपुर शहर का और आसपास के इलाके का एक बहुत ही खास रेलवे जंक्शन है, जो भारतीय रेलवे में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले रेलवे जंक्शन के लिस्ट में आता है। यह जंक्शन रेलवे नेटवर्क के माध्यम से भारत के ज़्यादातर शहरों के साथ अच्छी तरह जुड़ा हुआ है। इस रेलवे स्टेशन का कोड है T A T A. Tatanagar railway station A one category railway station के अंतर्गत आता है। इस रूट से चलने वाली सभी रेलगाड़ियों का इस स्टेशन पर स्टॉपेज दिया गया है। टाटानगर रेलवे जंक्शन झारखंड का एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जो 100 वर्षों के अधिक समय से जमशेदपुर शहर वासियों के लिए और आसपास के यात्रियों के लिए सर्विस प्रदान कर रही है। TATANAGAR railway junction Chakradharpur railway division का एक बहुत ही खास रेलवे स्टेशन है, क्योंकि TATANAGAR railway junction Chakradharpur division का एकमात्र ए वन कैटेगरी का रेलवे स्टेशन है, जो हावड़ा नागपुर मुंबई लाइन पर और आसनसोल टाटानगर खड़गपुर लाइन पर स्थित होने की वजह से यह स्टेशन काफ़ी व्यस्त है। टाटानगर रेलवे जंक्शन का गठन ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा साल 1910 में आज से तकरीबन 109 वर्ष पहले इस स्टेशन को यात्रियों के लिए खोला गया था। आपको बता दें, ईस्ट इंडिया कंपनी ने आसनसोल से आद्रा, आद्रा से टाटानगर रेल लाइन को साल अठारह सौ इक्यानवे में खोला था, जिसकी दूरी लगभग एक सौ पैंसठ किलोमीटर है। टाटानगर से खड़गपुर रेल लाइन को भी साल अठारह सौ इक्यानवे में ही खोला गया था, जिसकी दूरी तकरीबन 133 किलोमीटर है। हावड़ा से नागपुर और नागपुर से मुंबई रेल लाइन को साल 1890 में खोला गया था, जिसकी दूरी तकरीबन उन्नीस सौ अड़सठ किलोमीटर है। इलेक्ट्रीफाई की बात करें तो आसनसोल से आद्रा, आद्रा से टाटानगर और टाटानगर से खड़गपुर रेल लाइन को साल 1961 से साल उन्नीस के दौरान इलेक्ट्रीफाई किया गया था। जानकारी के लिए बता दें, टाटानगर रेलवे जंक्शन को पहले काली माटी रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाता था, क्योंकि यहाँ की मिट्टी काली होने की वजह से इस रेलवे स्टेशन का नाम भी काली माटी रखा गया था, जिसे बाद में बदलकर जमशेदजी टाटा के सम्मान में इस रेलवे स्टेशन का नाम टाटानगर रेलवे जंक्शन रख दिया गया था। टाटानगर रेलवे जंक्शन के माध्यम से कई सुपर फास्ट ट्रेन, कई एक्सप्रेस ट्रेन और कई लोकल ट्रेन रोजाना यहाँ से खुलती है।
टाटानगर रेलवे जंक्शन भारतीय रेलवे के साउथ ईस्टर्न रेलवे जोन के चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन के अंतर्गत आता है। साल उन्नीस सौ बावन में टाटानगर रेलवे जंक्शन को चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन का हिस्सा बनाया गया था। चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन का हेडक्वार्टर चक्रधरपुर में ही मौजूद है और साउथ ईस्टर्न रेलवे जोन का हेडक्वार्टर कोलकाता में स्थित है। टाटानगर रेलवे जंक्शन की ऊंचाई समुद्र तल से एक मीटर तकरीबन 538 फुट के करीब है। टाटानगर रेलवे जंक्शन में टोटल पाँच प्लेटफॉर्म शामिल है। इस स्टेशन से रोजाना तकरीबन सत्तर हजार से ज़्यादा यात्री सफ़र करते हैं और लगभग 120 रेलगाड़ियों से ज़्यादा इस स्टेशन के माध्यम से शुरू होती है, समाप्त होती है और गुजरती है। टाटानगर रेलवे जंक्शन हावड़ा नागपुर मुंबई लाइन पर और आसनसोल टाटानगर खड़गपुर लाइन पर स्थित है। दोस्तों, टाटानगर रेलवे जंक्शन के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद।